पेश करेंगे।
अब बढ़ते हैं झारखंड की ओर, जहां झारखंड में सीएम रघुवर दास ने बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान की भाषा बोल रही विरोधी पार्टियां और इन्हें सबक सिखाना जा, सिखाया जाना चाहिए।
जी, झारखंड में यहाँ पर धनबाद के निरसा में एक जनसभा को संबोधित कर रहे थे मुख्यमंत्री रघुवर दास। उस समय उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आ, ने आपके प्रचंड बहुमत के बल पे जिस तरीके से विकास कार्य किए हैं और उसके बाद कश्मीर में जो विकास कार्य पिछड़ गया था उसको लगातार पटरी पे लाने की यहाँ कोशिश की जा रही है। 370 जिस तरीके से हटाया है उसके बाद से कांग्रेस और जो झारखंड मुक्ति मोर्चा है वो इसका लगातार विरोध कर रही है। और उन्होंने साथ ये भी कहा है कि जितने भी जो विरोधी पार्टियां हैं वो सब पाकिस्तान की भाषा बोल रही हैं और 370 को ये जो अहम मुद्दा इस वक्त है, क्योंकि जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने हटाया उसके बाद से ही लगातार जिस भी चुनावी रैली की अगर हम बात करें तो ये सबसे अहम मुद्दा रहा है बात करने का। और वहीं कुछ दिन पहले जब हरियाणा में यहाँ पर योगी आदित्यनाथ गए थे तो उस वक्त भी अपने 25 मिनट के भाषण में 15 मिनट का जो भाषण का स्लॉट था वो उनका उसमें केवल जम्मू कश्मीर और अनुच्छेद 370 को यहाँ पर के, उस पर ही केंद्रित था पूरा का पूरा भाषण। तो जितने भी यहाँ पर भाजपा के जितने नेता हैं वो सभी उस पर ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। तो उसको लेकर यहाँ पर जो सीएम रघुवर दास हैं उन्होंने भी यही बात कही है और साथ ही उन्होंने कहा है कि झारखंड में राज्य सरकार का कार्यकाल इसी साल जो पूरा होने वाला है उसके लिए उन्होंने जनता को धन्यवाद भी कहा है। उन्होंने कहा है कि अभी तक आप लोगों ने हमारा बहुत साथ दिया है और उम्मीद यही की जा रही है कि आगे भी जनता उनका साथ देगी। और वहीं अब जो चुनाव यहाँ पर होने वाले हैं उसके लिए जितने भी नेता हैं और जो सीएम रघुवर दास हैं वो यहाँ पर लगातार रैलियां कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि जिस तरीके से वोटर्स को अपनी तरफ किया जाए और उसके बाद वोट अपील लगातार वो कर रहे हैं, प्रत्याशियों के लिए यहाँ पर जनसभाएं की जा रही हैं और उसके बाद वो यहाँ पर जनता से अपील भी कर रहे हैं कि डबल इंजन की सरकार जो है वो आप दोबारा से बनाइए।